Welcome to movies ki sanimabaaji. हम सुन रहे हैं ड्रीम गर्ल hemamalini के जीवन की कुछ खट्टी मीठी यादें। अभी तक की कहानी में हमने सुना कि बहुत सारी फिल्में हेमा जी को किस तरह से मिली और उन फिल्मों के बारे में उनके खुद के अनुभव क्या थे। आप जानते हैं कि हेमा जी फिल्म निर्माण के क्षेत्र में कैसे आईं और उन्होंने कौन-कौन सी फिल्में बनाई। दरअसल फिल्में बनाने का ख्याल हेमा जी को तब आया जब वो इरविंग क्लास जी की द सेकंड लेडी पुस्तक पढ़ रही थी। हेमा जी बताती हैं, इस पुस्तक के दृश्य मेरी आंखों के सामने तैर रहे थे और मैं इसे छोड़ नहीं पा रही थी। मैंने उसी समय धर्म जी से ये कह दिया कि मैं बहुत जल्दी अपना बैनर शुरू करूंगी। हेमा जी के भाई जगन्नाथ जी द्वारा निर्मित और एंजल फिल्म्स के बैनर तले सन उन्नीस सौ चौरासी में प्रदर्शित sharara फ़िल्म में हेमा जी के साथ राजकुमार जी, शत्रुघ्न सिन्हा जी और मिथुन चक्रवर्ती जी जैसे कलाकारों ने काम किया। ये फ़िल्म बॉक्स ऑफिस पर तो उतनी सफल नहीं हुई, पर फ़िल्म की प्रोडक्शन क्वालिटी और उसकी कहानी की बड़ी तारीफ हुई और इससे एनकरेज होकर हेमा जी ने सन 1990 में एच एम वीडियो क्रिएशंस द्वारा निर्मित अपना पहला टेली सीरियल नूपुर शुरू किया। ये एक डांसर की स्टोरी थी जिसे उनके ट्रैवल एजेंट ने धोखा दे दिया था और इसके बाद एक अनजान व्यक्ति जिसका रोल निभाया था कबीर बेदी जी ने की हेल्प से उस डांसर ने सभी संकटों का सामना करते हुए अपना पहला dance कार्यक्रम प्रस्तुत किया। पर उसके प्रोग्राम को बहुत ज़्यादा आलोचकों की प्रशंसा नहीं मिली और इसलिए वो dance सीखने के लिए एक गुरु की तलाश में तंजौर जाती है। महीनों के कठिन प्रशिक्षण के बाद वो वापस लौटती है और पुनः अपने खोए हुए गौरव और प्रशंसकों के प्रेम को प्राप्त करती है। ये बेहद सुंदर कहानी थी और हेमा जी द्वारा परिकल्पित इस कहानी का जो स्क्रीन प्ले था वो गुलजार जी ने किया था। क्योंकि गुलजार जी पहली बार किसी डांसर के जीवन के बारे में लिख रहे थे तो वो कंफर्म कर लेना चाहते थे कि सारे के सारे एग्जाम्पल्स सही सही लिए जाएं और उन्होंने बहुत सारी किताबें हेमा जी से भेजने के लिए कहा।
और फिर उन्होंने एक बहुत सुंदर और इमोशनल कहानी और उसकी पटकथा लिखी और हेमा जी ने उसे अच्छे से निभाया। इस प्रोजेक्ट के डायरेक्टर के तौर पर विकास देसाई जी हेमा जी की पहली पसंद थे। उन्होंने उनके साथ तेरह पन्ने में काम किया था, पर किसी कारण से बात बन नहीं पाई। उसके बाद उन्होंने कई डायरेक्टर्स से संपर्क किया, पर किसी का भी चयन नहीं हो पाया। हेमा जी कहती हैं, मेरे मन में बिल्कुल स्पष्ट था कि निर्देशक को शास्त्रीय नृत्य की अच्छी समझ होनी चाहिए, क्योंकि हमने हर एपिसोड में शास्त्रीय नृत्य की विभिन्न विधाओं का परिचय देने का सोचा था। हमने कई लोगों से बातचीत की और सही व्यक्ति के लिए महीनों इंतजार किया। अंत में गुलजार साहब ने सुझाव दिया कि मुझे खुद ही इस धारावाहिक का डायरेक्शन करना चाहिए। ये उन्हीं का विचार था कि हमें 22 मिनट के एपिसोड में से 6 मिनट dance के लिए सुरक्षित रखने चाहिए। मुझे यकीन नहीं था कि दर्शक इसे एक्सेप्ट करेंगे या नहीं, पर गुलजार साहब ने जोर देकर कहा कि अगर ये सीरियल नृत्य के बारे में है तो हमें संकोच करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम उन्हीं की अभिशंसा के आधार पर, यानी कि गुलजार साहब की रिकमेंडेशन के आधार पर आगे बढ़े और वो सही साबित हुए। ये सुनिश्चित करने के लिए कि हम सही रास्ते पर हैं या नहीं, हमने जानबूझकर एक एपिसोड में नृत्य का कोई सीन नहीं रखा और हमने पाया कि दर्शक इससे बहुत निराश हुए थे। रोचक बात तो ये है कि आज इतने वर्ष बाद भी मैं जहाँ भी जाती हूँ, लोग नूपुर के लिए मेरी प्रशंसा करते हैं। वैसे लोग भी जिनका dance के साथ कोई सीधा संपर्क नहीं है, जैसे कि विदेश में मिलने वाले एक सरदार जी मुझसे अक्सर पूछते हैं कि मैं नूपुर का सीक्वल क्यों नहीं बना पाई। इस सीरियल की शूटिंग मेरे लिए आसान नहीं थी। ये पहला मौका था जब मैं अभिनय, नृत्य निर्देशन और निर्माण सब कुछ एक साथ कर रही थी, यानी कि एक्टिंग, dance, डायरेक्शन और प्रोडक्शन सब कुछ हेमा जी ने एक साथ खुद किया था। इतने सारे विभागों को संभालना मुझे ऊपर तक निचोड़ देता था। जैसे ही ये सीरियल खत्म हुआ, मैं एक लंबी छुट्टी पर लंदन चली गई। मैंने सोच लिया था कि मैं अब कभी दोबारा कोई सीरियल नहीं बनाऊंगी, पर टेलीविज़न एक नशीला माध्यम है। एक बार आप इसमें काम कर लेते हैं तो आपका मन बार-बार वही करना चाहता है, हेमा जी हंसते हुए बताती हैं।
छोटे पर्दे पर अपने इन प्रयोगों के साथ ही हेमा जी ने बड़े पर्दे पर भी काम जारी रखा। हेमा जी दार्शनिक अंदाज में बताती हैं, घने बादलों में भी कहीं कोई सुनहरी चमक छिपी होती है। मेरे बुरे दौर के बाद अच्छी बात ये थी कि मैं अचानक समानांतर सिनेमा, यानी कि जो आर्ट फिल्म्स होती हैं, उनके फिल्मकारों की पहुँच में आ गई थी। अब मेरे पास नए डायरेक्टर्स जैसे कि सुखवंत ढड्डा, ekchadarmailisi और अरुणा राजे rihai के साथ काम करने का मौका था। ये फिल्में एक लेडी के, महिला के और एक अभिनेत्री दोनों ही रूपों में मेरे लिए बहुत फ्री करने वाले अनुभव थे। हालाँकि dharmendra जी नहीं चाहते थे कि मैं ekchadarmailisi में काम करूँ, क्योंकि इस विषय के साथ उनकी कुछ बहुत दुखद यादें जुड़ी हुई थी। दरअसल वाकया ये था कि कई सालों पहले इसी नाम वाली फिल्म करते समय बेहद खूबसूरत, टैलेंटेड और सीनियर एक्ट्रेस गीता बाली जी की छोटी चेचक से मृत्यु हो गई थी और उनके देवर की भूमिका कर रहे dharmendra जी इस त्रासदी के साक्षी थे। यहाँ आपको ये बात बता देना बहुत ज़रूरी है कि गीता बाली जी शम्मी कपूर जी की धर्म पत्नी थी और उनकी मृत्यु के बाद शम्मी कपूर जी बिल्कुल टूट से गए थे। वो गीता बाली जी को बहुत प्रेम करते थे और उनके दो प्यारे प्यारे बच्चे भी थे। जरा सोचिए कि तब चेचक जैसी बीमारी की वजह से इतनी बड़ी एक्ट्रेस इस दुनिया को छोड़कर चली गई। शम्मी कपूर जी इस हादसे से बहुत देर से उबर पाए, जबकि उनकी दूसरी पत्नी नीला देवी जी ने उनके बच्चों को और उन्हें संभालने में बहुत बड़ी भूमिका निभाई और बहुत सेक्रीफाइस किया। खैर, बात हो रही थी ekchadarmailisi फ़िल्म की। दरअसल इस हादसे के बाद इस विषय पर किसी भी निर्माता ने कोई फ़िल्म बनाने की कोई कोशिश नहीं की थी, लेकिन सुखवंत जी ने ये हिम्मत दिखाई थी और इस फ़िल्म के हीरोइन के रूप में हेमा जी ने इस बात को, इस मनहूस धारणा को तोड़ने में उनकी मदद की थी। और अरुणा राजे जी की rihai की कहानी सुनते समय ही हेमा जी ने तय कर लिया था कि वो ये फ़िल्म करने जा रही हैं। पूरी दुनिया में महिलाएँ ही हर तरह के सामाजिक और पारिवारिक संकटों का सामना करती हैं और फिर भी उन्हें कमज़ोर कहा जाता है। इस फ़िल्म में मैंने एक पर पुरुष कामनी स्त्री की भूमिका की है, जो अपने प्रेमी के बच्चे का गर्भपात करवाने के लिए अपने पति द्वारा डाले जा रहे दबाव का विरोध करती है। या मेरे द्वारा अब तक की की गई परंपरागत छवि वाली भूमिकाओं से काफ़ी हट कर थी। हेमा जी समझाते हुए कहती हैं, rihai फ़िल्म की यूनिट के पास सुनाने को कई सारी शॉर्ट स्टोरीज थीं। ट्रकों में भरकर गाँव वाले hemamalini जैसी सुंदर स्त्री की एक झलक पाने के लिए शूटिंग पर आते थे। वो इस यूनिट की एकमात्र स्टार थीं और बाकी के कलाकार टीवी और थिएटर से संबंधित थे। इन फ़िल्मों की प्रशंसा क्रिटिक्स ने भी की और फिर hemamalini जी ने यश चोपड़ा जी की vijay और रामोजी राव जी की jmairaja जैसी फ़िल्में साइन की। हेमा जी कहती हैं, मैंने सास की भूमिका इसलिए स्वीकार की क्योंकि ये मुझे मज़ेदार लगी। मेरी सोच ये थी कि इस तरह की बहुत उजड महिला की भूमिका करना कुछ अलग एक्सपीरियंस होगा, पर फ़िल्म इंडस्ट्री के लोगों ने अपने आप से ये मतलब निकाल लिया कि मैं माँ की भूमिकाओं में ही आने वाली हूँ और उन्होंने मुझे वरिष्ठ कलाकारों के समूह में शामिल कर लिया। ये मेरे लिए बहुत तकलीफदेह था। हम ऐसा क्यों मान लेते हैं कि एक एक्ट्रेस जो अब अपनी सबसे अच्छी अवस्था के परे जा चुकी है, अब सिर्फ़ माँ वाले पात्रों में ही नज़र आएगी? क्या सीनियर महिलाओं की अपनी कोई ज़िंदगी और कहानी नहीं होती? ये बहुत दुख की बात है कि हमारी दृष्टि इतनी संकुचित है। हेमा जी एक आह भरते हुए बताती हैं। हेमा जी बताती हैं कि मैं छोटी पर सार्थक भूमिकाओं जो चुनौतीपूर्ण हो में काम करना ज़्यादा पसंद करती थी। मुझे lekin में अपनी भूमिका बहुत पसंद है, जिसमें मैं अपनी छोटी बहन की आत्मा का इंतज़ार करते हुए बूढ़ी हो जाती हूँ। ये एक बार बार याद आने वाली भूमिका थी और फ्लैश फॉरवर्ड में ही चलती रहती थी। इस फ़िल्म के लिए हृदयनाथ मंगेशकर जी का दिया गया संगीत बहुत सम्मोहक था।
काफ़ी सोच विचार के बाद ही हेमा जी ने फीचर फिल्मों के निर्देशन में उतरने का फैसला किया। उनके चचेरे भाई मोहन ने इससे पहले ही शूटिंग के पहले होने वाली प्री प्रोडक्शन की कार्रवाई पूरी कर ली थी। फिल्म की शूटिंग शुरू करने का समय आ चुका था, पर हेमा जी अब तक अपने फिल्म के हीरो की तलाश नहीं कर पाई थी। उन दिनों वो अपने dance के प्रोग्राम के लिए हैदराबाद की यात्रा पर थी और हमेशा की तरह उन्होंने अपने प्रदर्शन से पहले अपनी गुरु माँ इंदिरा जी से आशीर्वाद प्राप्त करने का समय मांगा। माँ ने हाल चाल पूछते समय हेमा जी से उनकी फिल्मों की प्रगति के बारे में पूछा और हेमा जी ने भरे दिल से उनसे कहा कि उन्हें अब भी हीरो की तलाश है। माँ ने अपने स्वाभाविक उल्लसित अंदाज में कहा, चिंता मत करो, वो तुम्हें जल्दी ही मिल जाएगा और वो एक बहुत बड़ा स्टार बनेगा। हेमा जी इस आश्वासन से पूरी तरह आश्वस्त तो नहीं हुई, पर नियत के विधान के तहत मुंबई पहुंचते ही उन्होंने टीवी देखते समय fauji धारावाहिक में काम कर रहे shahrukh_khan को देखा। उसके चेहरे पर ताजगी थी और एक अच्छा हीरो बनने के सारे गुण मौजूद थे। हेमा जी ने अपने ऑफिस के लोगों से उसके बारे में पूछताछ करने को कहा और पाया कि वो दिल्ली में रहते हैं। हेमा जी की चचेरी बहन प्रभा दिल्ली में ही रहती थी और हेमा जी के कहने पर उन्होंने shahrukh_khan से कांटेक्ट किया, पर shahrukh_khan मान ही नहीं रहे थे कि hemamalini जैसी बड़ी हीरोइन उन्हें फोन करेगी। वो समझ रहे थे कि कोई उनके साथ मजाक कर रहा है, प्रैंक कर रहा है। उनके इस व्यवहार से तंग आकर प्रभा जी ने उन्हें हेमा जी का नंबर दिया और फोन करने को कहा। शाहरुख ने ऐसा ही किया और उनकी बात सीधे हेमा जी से हुई। दो दिन बाद शाहरुख ऑडिशन देने हेमा जी के घर मुंबई पहुंच गए। हेमा जी उनसे परिचित तो थी ही। इस मुलाकात के बाद उन्हें shahrukh_khan अच्छे लगे। बस एक प्रॉब्लम थी कि उनके बालों का झुंड उनके पूरे चेहरे को ढक देता था। हेमा जी ने उनसे पूछा कि वो क्या अपने बालों के बारे में कुछ कर सकते हैं। shahrukh_khan ने तुरंत अपनी उंगलियां बालों पर फेर दी। वो पहले से अच्छे तो दिख रहे थे, पर हेमा जी अब भी सेटिस्फाइड नहीं थी। उन्होंने अपने मेकअप मैन को बुलवाया और shahrukh_khan जी के बालों में जेल लगाकर उन्हें पीछे करने को कहा। shahrukh_khan का वह बदला हुआ स्वरूप अत्यंत सुंदर था। जब ये सब हो रहा था तभी dharmendra जी भी वहां आ गए। हेमा जी ने उन्हें अपनी खोज से मिलवाया और बताया कि वो उन्हें हीरो के रूप में लेना चाहती हैं। धर्म जी ने भी हेमा जी की पसंद पर अपनी मोहर लगा दी और shahrukh_khan जी को वो रोल मिल गया। उस समय कोई नहीं जानता था कि shahrukh_khan इतने बड़े फिल्मी सितारे बन जाएँगे, पर मेरी गुरु माँ ने पहले ही ये सब कुछ जान लिया था। हेमा जी बहुत मुस्कुराते हुए ये बात बताती हैं। यही महान लोगों की शक्ति होती है, वो सभी चीज़ों को एक बड़े पर्सपेक्टिव के साथ देखते हैं, हमें घटनाओं के बारे में सावधान करते हैं और फिर अपने आप को एकदम अलग कर लेते हैं। एक अच्छे से होटल में हुए भव्य मुहूर्त के दौरान हेमा जी ने इस फिल्म की घोषणा की। इसका टाइटल था dilashnahai और ये maaindira जी द्वारा सुझाया गया था, जो खुद उर्दू और अंग्रेजी की अच्छी लेखिका हैं और कई पुस्तकें भी लिख चुकी हैं। एक पॉपुलर उपन्यास लेस पर आधारित ये फिल्म महिलाओं के आपसी रिश्तों पर रोशनी डालती है। चार चार हीरोइंस डिम्पल कपाड़िया, अमृता सिंह, सोनू वालिया और दिव्या भारती के साथ समय व्यतीत करना हेमा जी के लिए एक बहुत अच्छा अनुभव था। जब हीरोज सेट पर आते तो माहौल एकदम से बदल जाता। पर मैं ये बताना चाहूँगी कि मुझे उन सबसे भी बहुत अच्छी हेल्प मिली और एक एक्ट्रेस के तौर पर मेरे लिए इमोशंस को कैमरे के आगे से देखने के बजाय पीछे से देखना बहुत इंटरेस्टिंग था। dilashnahai के निर्माण के दौरान ही हेमा जी ने ये जाना कि डायरेक्शन कितना कठिन काम है। मैं अपने कलाकारों के भीतर से अच्छा प्रदर्शन निकलवा पाने की अपनी योग्यता के प्रति आश्वस्त थी और हमेशा सेट पर अच्छी तरह से तैयारी करके ही जाती थी। जब भी मैं अकेले में बैठकर अगले शॉट के बारे में सोच रही होती थी तो अक्सर मेरा स्पॉट बॉय मुझे वैन में बैठकर आराम करने को कह देता था। हालाँकि मैंने एक अभिनेता से एक निर्देशक के रूप में खुद को ढाल लिया था, पर अब भी वे मुझसे एक अभिनेता जैसा व्यवहार करते थे। आखिरकार जब मेरे दिमाग में इतने सारे नए आइडियाज़ घूम रहे हों तो मैं एकांत में कैसे रह सकती थी। मुझे लगता है कि एक एक्टर और एक डायरेक्टर के बीच में यही अंतर होता है। एक एक्टर का शॉट के साथ जुड़ाव दृश्य खत्म होने तक ही रहता है और दूसरी तरफ एक फिल्मकार के लिए हर एक शॉट उसकी अपनी ज़िंदगी, अपने सिनेमा की तरह होता है। हेमा जी कहती हैं, यही वो पहला मौका था जब मैंने संयम की महत्ता को पहचाना। अभी तक मैंने अपने सभी डायरेक्टर्स को हल्के में लिया था, पर dilashnahai के बाद मैं उन्हें एक नए सम्मान के साथ देखने लगी थी। ये फिल्म सन उन्नीस सौ इक्यानवे में रिलीज़ हुई और उस वर्ष शहर में बहुत सारी दुर्घटनाएँ हुई थी और इस वजह से फिल्म बहुत अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाई। शहर में दंगे फैल चुके थे और डिस्ट्रीब्यूटर्स ने हेमा जी को सलाह दी कि वो अपने प्रदर्शकों के पास से रीलें वापस मंगवा लें और फिल्म के प्रदर्शन को थोड़े दिन के लिए टाल दें, पर तब तक बहुत देर हो चुकी थी और अगले हफ्ते dilashnahai रिलीज़ हो गई और सभी थिएटरों में इसकी शुरुआत बहुत कमज़ोर रही। हेमा जी ने एक फिल्मकार के रूप में अपनी बड़ी सीख पाली थी। एक अच्छी फिल्म बना लेना ही अपने आप में पर्याप्त नहीं होता, इसके प्रदर्शन का उचित समय तय करना भी उतना ही आवश्यक होता है, हेमा जी गंभीरता के साथ कहती हैं। एक डायरेक्टर के रूप में हेमा जी के कैरियर में एक नया मोड़ आ गया। अब उनके पास प्रोड्यूसर्स फिल्मों के डायरेक्शन का प्रस्ताव लेकर आने लगे, पर हेमा जी किसी प्रकार का कोई वादा करने की जल्दबाजी में नहीं थी। उन्होंने अपना अगला कदम उठाने का इंतज़ार करना अच्छा समझा और वो shahrukhkhan और दिव्या भारती को सफलता की नई ऊंचाइयां छूते देखती रहीं। उन्होंने अपने आप को मिलने वाली तारीफों का आनंद उठाया और इस तरह से एक साल बीत गया और फिर ये उन्नीस सौ चौरानवे का समय था जब हेमा जी ने टीवी पर अपनी पहली टेलीफिल्म मोहिनी की घोषणा की। मोहिनी की कहानी अगले अंक में और उसके बाद हेमा जी ने क्या-क्या किया ये भी अगले अंक में ही जानेंगे। दरअसल अभी अगले क्षण क्या होने वाला है हम कभी जान ही नहीं पाते। हेमा जी एक इतनी प्रसिद्ध एक्ट्रेस से डायरेक्टर बन जाएंगी, ये किसने सोचा था? और फिर आगे हेमा जी ने और कौन सी सफलता की नई ऊंचाइयां छुई, ये जानेंगे अगले भाग में। आप बने रहिएगा movies ki sanimabaaji के साथ और सुनते रहिएगा ड्रीम गर्ल hemamalini जी की ये अनसुनी कहानी। ये पढ़कर मैं आपको सुना रही हूँ भावना सोमाया जी की पुस्तक hemamalini एक अनकही कहानी से। Thanks for watching.